Yamaha लॉन्च करने जा रही है कम कीमत और ज़बरदस्त माइलेज देने वाली देश की सबसे सस्ती नई स्टाइलिश बाइक। जी हाँ दोस्तों, Yamaha आने वाले बेहद ही कम समय में अपनी नई बाइक XSR 125 को लॉन्च करने वाली है। Yamaha की ये बाइक माइलेज देने में Splendor बाइक को पीछे छोड़ देगी। अगर आप भी Yamaha XSR 125 bike के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। आज हम कीमत से लेकर फीचर्स तक की हर ज़रूरी बात डिटेल्स में बताएँगे, तो बने रहिए इस वीडियो में। साथ ही हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। बात करें अपकमिंग Yamaha XSR 125 bike की, तो लुक्स के मामले में ये बाइक काफ़ी मस्कुलर होने वाली है। इस बाइक का बॉडी ग्राफिक्स आपको एक ही नज़र में दीवाना बना देगा, ये तो पक्का है। इंजन की बात करें तो अपकमिंग Yamaha XSR 125 bike में कंपनी 124 सीसी का लिक्विड कूल्ड SOHC engine देगी, जो कि 10,000 आरपीएम पर 14.7 bhp की पावर और 8,000 आरपीएम पर 11.5 Nm का पीक टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक 6 स्पीड के गियर बॉक्स से लैस होगी। अपकमिंग Yamaha XSR 125 bike के फीचर्स की बात करें तो इस बाइक में circular fuel tank, round LED headlamp और दो लोग आराम से बैठ सकें उसके लिए फ्लैट सीट्स दी हैं। इसके साथ ही Yamaha XSR 125 bike में painted mudguard, tuck and roll seat, aluminium bracket और एग्जॉस्ट मफलर इस बाइक में मिलने वाले हैं। वहीं बाइक के इंजन को सुरक्षित रखने के लिए इंजन गार्ड भी लगाया गया है। रही बात माइलेज की, तो Yamaha XSR 125 bike एक लीटर पेट्रोल से 90 किलोमीटर प्रति लीटर तक का शानदार माइलेज देगी। लॉन्च डेट की बात करें तो भारत में Yamaha XSR 125 bike को कंपनी 2022 के शुरुआती दिनों में लॉन्च कर सकती है। कीमत की बात करें तो भारत में Yamaha XSR 125 bike को कंपनी नब्बे हज़ार रुपये की शुरुआती कीमत में लॉन्च कर सकती है। लॉन्च होते ही Yamaha XSR 125 bike का कड़ा मुकाबला हीरो Splendor बाइक से होगा। अब आप हमें बताइए, क्या आप भी Yamaha XSR 125 bike की लॉन्चिंग का इंतजार करने वाले हैं या नहीं? आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।